हेलो एट वेलकम साथियो स्वागत आप सभी का टार्गेट फॉर आइक्यू में मैं हूँ सत्य देखेगा यूपी एपियो की एक्जाम डेट आ चुकी है और उसी की लेक्चर स्रीज में डार्गेट फॉर आइक्यू पर हम लोग आप लोगों के लिए करेंट अफेयर स्रीज है जब जो क्या क्या चीजी जो हमारे एक्जाम में आ सकती तो सबसे पहले वे यह है की राजीभ कुमार का नाम आप लोगों ने सुना होगा राजीभ कुमार ठीके आप लोग यह अब हाले में याद लखेंगे आप लूग से या बने हैं मुख्य चुनाव आयूथ यालि chief election commissioner बने है यह आप लोगों को याद अठना है क्या chief election commission चाए या आप लोगों को याद अठना है मैंने外-doate मे लिख दिया है आप मुख्य चुनाव आयूथ तो यह मुख्य चुनाव आयूथ अगर हम निर्वाचन आयोग की बात करें तो निर्वाचन आयोग जो है Election Commission of India वो कौन से आर्टिकल में है आर्टिकल 324 पे यह आप लोगों को याद रखना है जो भारत में भारत की पार्लियमेंट यानि लोगसभा राज्ये सभा और राज्ये के विधान मंडल और उसके साथ-साथ- उप राश्पती और राश्पती के चुनाव निर्वाचन आयोग करवाता है अब जैसे चुनाव की बात आईए राज्य कुमार याद रखने हैं आ लोग कहांसे हैं यह यूपी के अमरोहा से है यूपी के अमरोह डिस्टिक से हैं याद रखेंगे आप लोग यह वेरी इंपोर्टेंट है एक्जाम को प्रों से टिटे अब आते हैं चुनाब के बात तो भाई चुनाब अगर हम चुनाब की बात करें तो अभी हाली में विधान सवा चुनाब हुए हैं कितने राजियों म एक में कितनी हैं चालिस परफिर है आपका तो पंजाब में कितनी है ऑक के एक सो है छीने विधान सवा चीटे आपको याद रखेंगे श। ना थे मड़ीपूर आपके अगर हम बात करें तो यहां पर जो बने हैं और गोवाग चालीज पंजाब 117 और यूके सकता है उत्तराखंड में पुसकर सिंधामी चीपिनिश्टर है पंजाब के बागवन सिंग माद तो यह तो हो गया विधान सवाच्छुनावों से रिलेटिड कोशन जो आपके एक्जाम में आगई आया इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो आपके एक्जाम में क्या है वर् और डिक कंट्री इसलिए मैं बता रहा हूं अभी आप लोग ने देखा होगा प्रदान मंति नेंदर मोधी अभी गए थे क्या नामें इन कंट्रीज की जिसमें स्वीडन और जर्मनी फिल्लैंडिन देसों में गए थे तो यहां पर एक इंडिया नोट कर लेंगे आप इंडिया नोटिक समीट दो हजार पाइस तो यह कहां पर हुई है दो इंडिया नोटिक समीट दो हजार पाइस कहां पर हुई है तो यह हुई है कहां पर देनमार्ग में कहां पर हुई है देनमार्ग देनमार्ग की राजधानी क्या है कोपन हेगन या रख लेंगे इसको आ का नौडिक कंट्री है यह एक अप्जक्टिक आप लोगों को बंगता है कि इसमें कौन-कौन से देश सामिल है तो पहली बात तो पांच देश सामिल है कौन-कौन से भाई या पांच नमबर एक नार्वे नौड कर लेंगे नमबर दो आइसलेंड आइसलेंड ठीक है नमबर इसको आप लोग याज भी रख लेगे फिर है आप लोगों का स्वीडन नमबर चार पर कौन सा है स्वीडन और नमबर पांच पर है डेलमार्क तो यह आप आपको एक्जाम में कोशन आएगा निमन में से कौन से कंट्री नौटिक कंट्री के अंतरगर सामिल नहीं है के लिए होगे आगे बढ़े आप लोग प्लीज कमेंट करके भी बता सकते हैं जो भी एपियों के लिए हमारा क्रेस कोर्स स्टार्ट हो गया तो आप लोग उसको ज आप इस नंबर पर बाट्साप या कॉल करके जो आधिक जानकारी ले सकते हैं इस वीडियो के डिस्क्रप्शन में मैंने पूरी डिटेल डाला है आगे अगर हम बढ़ें आगे अगर हम देखें तो देखेंगा एक्जाम पॉंट ऑफिस है कि ज्यान पीट पुरुसकार याद रखेंगे संभीधान के वर्नित जो भासाएं हैं बाहिस उसी के अकोडिंग यदि कोई राइटर किसी बुक को लिखता है जो पिछले तस सालों पर पब्लिस हुई है उसको मिलता है ना ठीक है याद रखेंगे तो किसको मिला है यह मिला दामोदर माउजो नौट कर कर लेंगे दो हजार बाहिस का इसका जामोदर माउजो ठीक है यह नाम नौट कर लेंगे और कौन सी बाहसा के लिए मिलाए यह कोंकडी में इनकी बाहसाती याद रखेंगे वेरी वेरी इंक्वोटेंट है एक्जाम पॉइंट ओविस है इसको प्लीज आप लोग जो है नो के लिए यूएजN यूएज सी क्या होते तो इसकी फृल फों में लिए दता हूं यूनायटनेसन अगर हम बात करें को से कुरिटी वो टेंप्रेरी होते हैं यानि एस थाई और पांच क्या होते हैं जो पर्मानेंट इंबर होते हैं पांच पर्मानेंट कौन-कौन से आपको पता ही होगा UK, USA, France, चीन और रूस यह पांच दे जो हैं UN के पर्मानेंट मेंबर हैं जिनके पास V2 पाव होते हैं लेकिन जो दस है कोशन यह बन रहा है आप लोग उसे जो यह दस कंट्री है तो यह कौन-कौन है तो पहले आप लिखेंगे 2021 की कौन-कौन है पांच बनी थी फिर 2022 में भी हाली में कौन-कौन है तो 2021 की बात करें हम लोग तो भारत 2021 में बना था आठवी बार मेंबर है याद रखेंगे वेरी वेरी इंपोटेंट है और कब मना था आप लोग इसको लिख लेंगे यहां पर डेट लिख लेंगे एक जन्वरी 2021 से लेकर यह डिसंबर 2022 तक यानि दो साल तक र जो है इन दो सालों में 2021 और 22 में दो बार इस सेक्यूरिटी काउंसिल का अध्यक्स भारत बनेगा यह आप लोग लिख लेंगे अगस्त 2021 में बन चुका है और अब जो बनेगा 2022 के दिसंबर में बनेगा यह आप लोग यह कंफूर्म कर लेना दुबारा समझ लेना UNSC United Nations Security Council य पांच इस्थाई और पांच जो इस्थाई है वो UK, USA, France, चीन और आपका रशिया है इनके पास वीटो पावर है दस जो बनते हैं पिरती एक साल जो है बनते रहते हैं और दो साल का इनका काड़ेकावल होता है जिसमें 2021 में एक तो भारत बना था बारत आठी बार बना एक के दिसम्बर 2022 तक और इसमें अध्यक्स बन चुका है एक एक महिनी देख्म बनता है गर्श तो अगस्त में और फिर बनेगा दिसम्बर 2022 में इसके बाद दूसरी कंट्री देखें तो केनिया बना में यार्ज़ाद रहेंगे जो भारत के साथ बने केनिया आइजलेंड केनि तो नार्वे के बाद है आपका मेक्सिको ठीक है कंठी का नाम नोट करेंगे मेक्सिको समझ में तो आ रहा है न आप लोगों कोई दिक्कत तो नहीं है तो कौन से भारत के इंडिया आईजें नार्वे और मेक्सिको अब 2022 में देखते हैं कि कौन-कौन से देश इसके लिए बन क्या फिर है एक wonder तो नार्वी के पर बन नोट करेंगे पाँठी इसके पाइंडेस में आ हैई तो नाम याद कर लेंगे इसका भी आप के एकगदे यह होगा जो है रो 울 supposed सब चीजे इसलिए आप लोग को करा है अब आगे चौनती चर्चा के मुद्द आप लोग देखे होंगे सिरी लंका अब सिरी लंका मैं आपको बता है में जिन सी लगी पड़िए क्योंकि इमहां पर महंगाई बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है सरकार की पोलिस्यों की बज़ साइब तो यहां पर इनके नाम आप लोगें ऊप्लोगों से घ्यासकों मुतरी इसका राश्तपती ऑर उस गोटा बाया राजबक्से समझ्जा आ गया यह आप लोग प्लीज इसको नौट कर लेना वेरी वेरी इंपोटेंट है कनाड़ा के प्रधान मंत्री कौन है जस्टिन प्रूडो जो ट्रक हलताल को लेकर चर्चाव में रहे थे और देखेगा अगर इसके साथ-साथ अगर हम ब वह जो बाइडें जौ ब्याईडन भी हारम नवह पूछिया बिश्कर क्या है और कबनाएड में भाटान सीदेन तो यह है कब्ला है इस thought you लेक्टर से आप लोग को टेली ग्राम पर हमारे टार्गेट फॉर आईक्यू आपको इसके पीडियर फॉल नॉट्स जो है वह भी अविलेबल हो जाएंगे ठीक है हमारे कॉसिस के लिए आप लोग इस नमबर पर वाट्स अपप यकोतर कर कि जुए डिक जामकरी सते जो मंतली करेंटा फिर आप लोगों के लिए लिकता समझ में तो आ रहा है नहीं आप लोग Am तो इनके नंबर आप लोग याद रख लेंगे प्लीज वेरी वेरी इंपोर्टेंट है और यह एक्जाम में आप लोगों को याद रखना है एक देखेंगा दक्षिल कोरिया के आप लोगों को याद रखना है राप्रधान मंत्री बने अभी कौन यॉन नोट कर लेंगे यह यौन सूब वेरी वेरी मॉस्ट है यौन सूब योरी ठीक है एक यह आप लोग याद रखने कोन से साउथ कोरिया के लिए सभी को अभी हाली में एक चीज आपको बताओं चर्चाओ में क्या है वर्ल्ड जोग्रफी के content से आप लोगों को बढ़ा रहा हूँ क्योंकि आपके exam में आएगा सावा लेक इराइक की लेक है यह पूरी तरीके से लुक्त का मतलब यह आप लोगों ने देखा उगा, आपके आस पास भी तलाब होगे तो यह भी चरचाओ में रही है क्योंकि वहां के लोगों ने इसको लेकर प्रोटेस्ट भी किया है तो यह आप लोग याद रखेंगे अब लेक से बात आये तो कुछ लेक आपको मैं बदा रहता हूं जो है एक्जाम पॉंट अब इस इंपोर्टेंट है एक है लोक्तक जील जील क्या है जील की डेफिनेशन होती है पानी का वह भूबा जो प्रथवी से यानि मिट्टी से चा संगे स्यों पॉणी के एक्जाम में आप लोगों को साइंगी एक आ Например कहां प्रिदेश में इसको लौ चाहों तो नॉट में आ रहे हैं सभी को भाई किसी को कोई दिक्कत थो न elizya नोगकि suburbs और comment जरूर कर रहा करें आप लोगों के लिए lectures बगेरा बना रहा हूं comment करके please बताए करें कि आप लोगों को सही लग रहा है नहीं लग रहा यह exam में आप लोगों को इक exam में आप देखें का एक question है आप लोगों का वो है Pritager Award Pritager Pritager Puriška वास्तु कला की शेत्र में दिया जाता है, वास्तु कला की शेत्र में दिया जाता है। ठीक है यह आप लोग नोट कर लें लिख रहे हैं आप लोग इसको नोट कर रहें चली ठीक आगे बरतें यह पोशन भी आप लोगों को एक्जाम में भाया बहुत इंपोर्टेंट है 100% यहां से बने गए बनेगा अब आप लोगों ने ये तो हो गया क्या वास्तुकला से पुलितिजर पुरुसकार एक है पुलितिजर पुरुसकार इसको भी कन्फ्यूज मत होईएगा पुलितिजर आपुरुसकार ठीक है पुलितिजर आवार्ड ठीक है इसको नौट करेंग कि 1917 में और 1917 में अगर हम भारत के कंटेस्ट में देखें तो क्या हुआ था चंपारण मुमेंट हुआ था गांधी जी ने जो किया था बिहार में राजकुमार सुक्ल के कहने पर गए थीम कठिया पिल्लाली का विरोध करने ठीक है तो यह पुरुसकार एक्चुल में बाटा ज रहता है नहीं नहीं है जर्नलीजम की शेत्र में जर्नलिजम की इसको दिया जहता है प्रीट जर्ब बस्तू कला आठिटेक्चर पुलिट जर्ब जनरलीजम पत्र का लेता है तो वेरी वेरी इंपोर्टेंट है अब यहाँ पे फीचर्स ओफ फोटोग्राफी एक नई कैटेगरी है कौन सी कैटेगरी मैं बता दे रहां आप लोगों को फीचर्स फीचर्स ओफ फोटोग्राफी है तो इस चार भार्तियों को मिला है उनके नाम आप लोगों को याद रखने एक्जान पॉर्ट आपसे तो नबर एक कौन कौन से अधनाबदी नोट कर लेंगे नाम अधनान अबदी ठीच दूसरा नाम नोट कर लेंगे आप लोग अदलान आपदी के बाद है दानिस शिद्धिकी दाशंती टीके टीजरा नोट कर लेंगे आप लोग उनका नाम है शना एशार्द मांटो सना इर्सार इलसाद माटो इसके नमबर चौर चार पर यहाद रखनाव है आम बहुत इंपोर्टेंट होगी आपके आने वाले एक्जाम पॉर्ट ऑफ यू से क्लिए रहे सभी को अभी आप लोगों ने देखा होगा उडिशा के तडपर एक तूफान आया है असानी इसको नौट कर लेंगे यह टोपिक कंप्लीट हो गया है अर्शानी ठीक है तो इसको आप लोगों को समझ में आरहे आप लोगों को हाँ यह नामे जवाब देंगे आप लोग फटा फट से थीके आप लोग अच्छे कमेंट बोक्स में आप लोगों से मैं पूछ रहा हूं मुझे बताईए गुलाव जो गुलाव चक्रवात आया था और बुल-बुल इन दोनों के नाम किसमें रखे थे और कहां पर आए फटा-फट से मुझे आप लोग जो है बताईएगा एक्जाम पॉइंट हो कि लिए रहे सभी को अब देट याद रखेंगे 9 माई 2015 इस देट को तीन योजना है तीन योजना है जो है उनके कितने साथ साथ साल पूरे हुए साथ इयर्म जो है पूरे हुए यह आप लोगों को याद है ना चर्चाओं में हैं तो उनमें कौन-कौन सी है एक है मैं सोट में लिख दे रहा हूं प प्रधानमंत्री जैसे जीवन जोटि बीमा योजना एक तो इसको डूसरी लिख्यां प्रधानमंत्री शुरक्षग Gruyap तीसरे लिखे आप लोग अटल पैंशन योजना ठीक है अटल पैंशन योजना तीनों की सुरवात जो है अगर हम बात करें तो कॉलकत्ता से की गई थी की नोट कर लेंगे आप लोग कहां से कुलकत्ता से कब की देंगी भाईया साथ साल पहले नौ मईं 2015 को याद रखेंगे आप लोगों को यह सारी रीकवरी के लिए अतल पैंशन जो है वो बात करती है पैंशन से समझ में आ रहा है सभी को हाया नामे जवाब देंगे फटा-फ आड़ में नेयस हैं आप लोग उसे पूछा जा सकता है तो कलने जो क्वाड की कट्री है वाट की बात करें कॉर्ट में है चार देस कितने चार गंते कितने हैं चार तो कौन सा भारत आस्टेलिया ठीक है कौन सा आस्टेलिया जापान और यूएस यह आप लोगों को याद रखना है और इन चारों के बीच में एक नेवल एक्सरसाइज भी होती है उसका नाम है कौन सी मालावार यह आप लोग चाहतों याद रख सकते हैं के लिए रहे सभी को कोई दिक्कत तो नहीं भाई बताइएगा जल्दी सब्सकी समझ में आ रहा है सब की समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है आप लोगों के लिए जी आई टैग इंपोर्टेंट है एक्जाम पॉंट ओव व्यू से और इस तरह की करेंट अफेर क्योंकि यह बहुत ही जादा इंपोर्टेंट है अब देखिएगा कुछ आप लोगों को इंपोर्टेंट और इसकी गोंशला प्रधान मंत्री ने कब करें गुरु तेम मायतुर के चार सोवे प्रकास वर्स पर याद रखेंगे वेरी वेरी इंपोर्टेंट है जन्वरी में इसकी कोंशला की गई थी तो कब है 26 दिसंबर को 25 दिसंबर को क्या मनाया जाता है एक तो क्रिसमस होता है उसके साथ क्योंता है सेल्फ गवन्डेंस डे अब सुएसासन दिवस हिंदी में बोलेंगे सुएसाशन दिवस यह कं मनाया जाता है स्ववेसासन यह अटल डातल अड़ल कौन है अटल प्रधान मंत्री अटल वेहरी बाजपई जी के बर्ध पर अब अब अटल टनल के बार लोगों से पूछी जा सकती है 9.02 किलो मिंटर है याद रखेंगे वेरी वेरी इंपोर्टेंट है रोतान पासिज में है पीर पंजाल रिंजिस में कौन से जिल और प्राचिय में हिमाचल प्रदेश में के लिए सभी को बया याद हो रहा है नहीं हो रहा एक है कोंकन सकती यह यह भी एक मिलेटर एक्सराइज है कोंकन सकती है ठीक है तो 2021 में याद रखेंगे कहां पर वही कोंकन सकती तो इसको नोड कर लेंगे अरब सागर में बंबाई के पास में और किस किस के बीच में होती है यह यह होती है भारत और UK यानि यूनाइटेट किंडम के बीच में जाद से यादे वीडियो आप लोग सेयर करिएगा और आप लोगों को पसंद आ रहा है तो ठीक है कुछ और लिए आप लोगों को चीजे बता देता हूं जैसे OIC है तो Organization of Islamic Corporation यानि इसमें 57 देश हैं 1969 में इसकी जो है शुरुआत हुई थी यानि स्थापना हुई याद रखेंगे वेरी वेरी इंपोर्टेंट है और इसकी 2022 में जो सम्मिट हुई है वो पाकिस्तान के इसलामाबाद में हुई है ये भी आप लोग चाहो तो not कर सकते हैं तो ये थी कुछ Current Affairs से related कुछ बात हैं और उमीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी ज Simply MP जुडिस्टरी जाहरकंड जुडिस्टरी के लिए तो आप लोग जाहरकंड के लिए भी हमारे classes start ओचिक है मां फिटी नमबर का gyS आता है यूपी में और भीहार के लिए अप लोग झाल प्रहालीं